दुनिया में ऐसी कई चीज़ें हैं जिन्ने हैं पवित्र माना जाता है वहीं शादी की बात की जाए तो शादी भी दुनिया में पवित्र बंधन माना जाता है साथी आप ये भी जानती होंगी कि इंसान के साथ इंसान की शादी की जाती है लेकिन कभी आपने सोचा है या फिर देखा है कि इंसान इंसान के अलाबा किसी और से भी शादी कर ले वहीं आपने देखा होगा कि कई केस में आप लड़की को लड़की से शादी करते देखते हैं लड़के को लड़के से शादी करते सुना होगा लेकिन आप ये शायद पहली बार सुन रहे होंगे कि एक इनसान को जानवर से शादी करते हो गए ना है रान आज हम आपको एक ऐसा ही मामला बताने जा रहे हैं हम आपको आज इस्पैन के लेंजा रोट में रहने वाली 48 साल की बार बैरेला बुचनर के बारे में बताने वाले हैं बार बेरेला बुचनर ने शादी किसी इंसान से नहीं बलकि दो बिल्लियों से की है जी हाँ सही सुना आपने बार बेरेला ने बिल्लियों के साथ शादी साल 2004 में की थी और इतना ही नहीं शादी के बाद पिछले 10 साल से साथ में रह रही है इन दोनों बिल्लियों को अपना पती मानती है और उनके साथ अपना सुखत जीवन भी बिता रही है साधी बता दें कि दोनों बिल्लियों के साथ शादी की दसवी सालगरा भी मनाई है हालंकि बार बेरेला का कहना है कि वे इन बिल्लियों के साथ 14 साल से शादी सुधा की जिंदिगी बिता रही है वही जब उनसे पूछा गया कि उन्होंने बिल्लियों से शादी क्यों की तो उनका क्या कहना था बताते हैं आपको उन्होंना बताया है कि प्यार की खोज में जिंदिगी के लंबे अर्से बिता दी लेकिन कोई सच्छा प्यार नहीं मिल पाया और किसी इंसान से प्यार करो तो काफी जगड़े लड़ाई के साथ लाइफ करती है बार बैरेल ने अपने दोनों बिल्लियों का नाम स्पाइडर और लुगोसी रखा है वहीं वो कहती हैं कि उनको इस बात से ज़्यादा खुशी किसी चीज में नहीं मिलती कि उन्हें बिल्लियों की देख भाल एक पत्नी की तरह करनी पड़ती है बार बैरेला ने साल 2004 में इन दोनों बिल्लियों से शादी की थी इन से शादी के बाद वे बताती हैं कि वो अब किसी भी मर्द से शादी नहीं करेंगी क्योंकि वे बिल्लियां ही उनके पती की तरह है तो दो इसको फिलहाल के लिए इतना ही अगली वार हम फिर हाजिर होंगे ऐसी ही रहसे मई और अजब गजब की बातों के साथ तब तक के लिए आप देखते रहे हैं नेक्स नाइन निउस से प्रांशी की रुपोर्ट